HI GUYS, मैं हूं pritesh arora, स्वागत करता हूं आप सभी के इस यूट्यूब चैनल पे। तो यार पिछली वीडियो में लोगों ने बोला यार BROL नहीं हुआ यार बहुत टाइम से, तो यार इस वीडियो में घुमाएंगे अपन BROL, ठीक है, और BROL के साथ साथ उनके बिहाइंड the scenes भी दिखाएंगे। तो यार आज इस वीडियो को देखना ज़रूर बनता है। और मैंने यार नोटिस किया बहुत लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया इस चैनल को, यार सब्सक्राइब कर दो, लाइक तो करा है, कमेंट भी करा है, पर सब्सक्राइब नहीं किया। चलो यार कोई बात नहीं, इस वीडियो में कर दोगे मेरे को पता है। तो यार चलो यार BROL घुमाते हैं, बहुत टाइम हो गया BROL घुमाते हैं। कैसा लगा BROL ये जरूर बताओ यार मेरे को कमेंट सेक्शन में, क्या अच्छा लगा, क्या अच्छा नहीं लगा, क्या अच्छा करना है, क्या अच्छा कर सकते हैं, करेंगे अगली वीडियो में। तो इसमें मैंने शूट किया है canon 700D से, 16 mm का लेंस था, f2.8, Digitek की लाइट यूज़ की है, स्मॉल पैनल विद अम्ब्रेला जिससे डिफ्यूज़ कर सकूँ, बस यही है। और मैंने behind the scene shoot करा है Mi Note 5 Pro से, एक लेडर पे रख के बुक के सपोर्ट से।
हाय, मैं हूँ अपनी डेस्क पे, एडिटिंग डेस्क पे। तो अपन अपने BROL का कट डाउन देखते हैं। तो पहला शॉट है जिसमें कैमरा स्टिल रहा है एक ट्राइपॉड पे, सामने एक टेबल है जिस पे Sony a6000 है, उसको ट्राइपॉड पे रख के अपने ने रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर दी। पहला शॉट स्टिल है, फिर 3 सेकंड के इंटरवल के बाद कैमरे की पोजीशन चेंज होगी, फिर 3 सेकंड का वापस इंटरवल रहेगा और चेंज होगी। ऐसे जिस भी अपन को सीक्वेंस में मोशन में बनाना है तो उसे कट कर करके एक मोशन में लाएंगे। दूसरा शॉट है बहुत सिंपल सा, उसमें ब्लैक वीडियो का यूज़ किया है बैकग्राउंड के लिए, उसके ऊपर टेक्स्ट डाला है और टेक्स्ट को मैंने हर एक बीट्स पे लाने के लिए उस पर मास्किंग की है, ठीक है, और उसके लास्ट में मैंने फ्लिकर मोड डाल दिया है। तीसरा शॉट जो है इस BROL का, उसमें ये डिब्बे का यूज़ किया गया है, इसको रोटेट किया है एक बार, फिर उसे टेबल पे रखा है। अब इसके साथ साथ कैमरे का मूवमेंट वैसा ही होगा, जिस डायरेक्शन में ऊपर जा रहा है और रोटेट हो रहा है, फिर नीचे आ रहा है, तो बिल्कुल कैमरा उसके साथ चलेगा तो बहुत अच्छे शॉट्स आएंगे। तो you can try that. अपने फोर्थ शॉट में इसको टेबल पे रखा है, एक नाइफ लिया है और नाइफ को इधर से स्लाइड किया है इसको सील को काटने के लिए। तो जैसे ही अपन ने स्लाइड किया है नाइफ से, उसी टाइमिंग पे उसी मोशन में अपन कैमरे का मूवमेंट करेंगे, जिससे वो बिल्कुल अच्छा cinematic लुक आए उसमें, और बाकी साउंड वगैरह से आप उसको थोड़ा और इन्हेंस कर सकते हो। तो जैसे उसमें था कि नाइफ को उठाया और स्लाइड किया, तो साथ साथ कैमरा मूवमेंट भी था, जो कि आप मेरे नेक्स्ट आने वाले टाइम लैप्स में देख पाओगे।
अभी ये जो मैंने शॉट लिया है ये फेक we mode था, वर्टेक्स मोड। इसमें क्या किया था मैंने, ट्राइपॉड को रख दिया टेबल पे उसको दिखाते हुए, ठीक है, उसको स्टेबल शूट किया, फिर पोस्ट प्रोडक्शन में उसका की लगा के रोटेशन लगा दिया, जिससे वो ऐसा लग रहा है वर्टेक्स मोड है, बल्कि वो सिर्फ ट्राइपॉड पे शूट हो गया है और बहुत cinematic लग रहा है। ये शॉट काफ़ी सिंपल है, इसमें सिर्फ एक कैमरे को निकालते हुए शॉट लिया है और जैसा एक तरीके का पीओवी है, जैसे ही कैमरा निकल रहा है तो उसी हिसाब से आपके कैमरे का मूवमेंट हो रहा है। एक transition डाल के आपको स्लाइड करना होता है कैमरा बैक से कैमरे को, जिसमें वो आता है, तो उसी हिसाब से मूवमेंट होगा अपने कैमरे का और ऐसे अपना शॉट हो जाएगा ये वाला भी। उसके बाद फिर एक बार मैं ब्लैक स्क्रीन लाया हूँ जिसपे मैंने टेक्स्ट लिखा है शो your teeth, उसको मैंने फ्लिकर मोड पे डाला है और साउंड इफेक्ट से उसमें इफेक्ट दिया है। अब लास्ट शॉट सिंपल सा है, एक कैमरा को टेबल से उठाया और अपने आई के पास ले गया और एक पिक्चर क्लिक कर ली, तो उसी के साथ पीओवी मोड में अपना ये होता है और टाइम लैप्स आप देख ही सकते हो, इजी है बड़ा। और यही था आज की एडिटिंग का पूरा ही breakdown.
अब यहाँ तक वीडियो देख ही लिया है तो यार इस वीडियो को कर दो लाइक, चैनल को कर दो सब्सक्राइब, और कमेंट में बताओ क्या अच्छा लगा और क्या अच्छा कर सकते हैं। दोनों चीज़ अपन कंसिडर करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। और thank you guys for watching this video. अच्छा रहो, मस्त रहो, जिंदा रहो।